जय माता दी मित्रों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ मित्रों आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मित्रों, आज मैं आप सभी को एक शाबर मंत्र बताऊंगा। ये मंत्र भैरव जी का शाबर मंत्र है और बहुत ही शक्तिशाली मंत्र है। इस मंत्र के जप से प्रेत बाधा सदा सर्वदा के लिए ख़त्म हो जाती है, लेकिन उससे पहले इस मंत्र को आपको सिद्ध ज़रूर करना पड़ेगा। सिद्ध करने के लिए आप होली के दिन आप सिद्ध कर सकते हो, दीपावली के दिन आप सिद्ध कर सकते हो, ग्रहण काल में इस मंत्र को सिद्ध कर सकते हो, दशहरे पे आप इस मंत्र को सिद्ध कर सकते हो, नवरात्र के समय में आप इस मंत्र को सिद्ध कर सकते हो, गुरु पुष्य योग, रवि पुष्य योग, सर्वार्थ सिद्धि योग, कोई भी शुभ मुहूर्त आपको देख लेना है और उस शुभ मुहूर्त में आपको इस मंत्र का 108 बार जाप करना है और 108 बार मंत्र से हवन करना है। यानी कि 108 बार आपको मंत्र जपना है और फिर 108 आहुतियाँ आपको हवन की देनी है। आपका ये मंत्र सिद्ध हो जाएगा। मंत्र सिद्धि के समय आपको भगवान भैरव को भोग प्रसाद भी अवश्य चढ़ाना है। आप दो लड्डू का भोग भैरव जी को लगा सकते हो और सवा मीटर काला कपड़ा आप भैरव जी को चढ़ा सकते हो और दो लड्डू का भोग लगाना है। सरसों के तेल का दीपक आपको जलाना है। आप इस मंत्र की सिद्धि किसी मंदिर में भी कर सकते हो। अगर आप मंदिर में करते हो भैरव जी के, तो मंदिर में आपको जाना है, मंदिर में आपको प्रसाद चढ़ाना है और उसके बाद में आप दीपक अगर आप वहाँ पे जला सकते हो सरसों के तेल का तो दीपक जलाइए, नहीं तो सीधा का सीधा आप बैठ करके भैरव जी के सामने रुद्राक्ष की माला लेकर के इस मंत्र को 108 बार आप जप लेना, आपका ये मंत्र सिद्ध हो जाएगा। उसके बाद आप इस मंत्र का प्रयोग कर सकते हो। और अगर आप अपने घर में कर रहे हो तो घर में आपको लड्डू का भोग और सवा मीटर काला कपड़ा देना है, फिर हवन भी करना है और जप भी आपको करना है। ठीक है, अब मैं आपको मंत्र बता देता हूँ, उसके बाद में इस मंत्र का प्रयोग आप कैसे करोगे वो मैं आपको बताऊँगा। मंत्र सुनिए, मंत्र इस प्रकार है। ओम काला भैरव कपिला जटा, रात दिन खेले चौपटा, काला भस्म मुसाण, जेही मांगू तेही पकड़ी यान, डंकिनी शंकिनी पट्ट सिहारी, जरख चढ़ती गोरख मारी, छोड़ी छोड़ी रे पापिनी बालक पराया, गोरखनाथ का परवाना आया। ये शाबर मंत्र है। इस मंत्र का पूरा का पूरा आपको जैसे सिद्धि का विधान मैंने बताया, 108 बार जप करना है, 108 बार हवन करना है। अगर मंदिर में कर रहे हो तो सिर्फ और सिर्फ जप करने से ही आपका मंत्र सिद्ध हो जाएगा, हवन करने की आवश्यकता नहीं है। अगर घर पे कर रहे हो तो हवन भी करना है, जप भी करना है और लड्डू का भोग भी भैरव जी को लगाना है। और इस मंत्र की सिद्धि आप होली पे करोगे, दिवाली पे करोगे, नवरात्र में, दशहरे पे, होली दिवाली पे करोगे तो एक दिन में सिद्धि हो जाएगी। नवरात्र में करोगे तो आपको 9 दिन तक इस मंत्र का जप आपको करना पड़ेगा, 108 बार, 108 बार। और नौमी वाले दिन आप 108 बार हवन कर देंगे तो ये मंत्र आपका सिद्ध हो जाएगा।
और ग्रहण काल में करोगे तो उसी दिन आपका ये मंत्र सिद्ध हो जाएगा ग्रहण काल में ही। इसके अलावा गुरु पुष्य योग, रवि पुष्य योग में भी आप इस मंत्र को एक दिन में सिद्ध कर सकते हो। ठीक है, अब जब आप इस मंत्र को सिद्ध कर लोगे तो उसके बाद इस मंत्र का प्रयोग कैसे करना है। जैसे कि मान लो किसी बालक के ऊपर, किसी बच्चे के ऊपर, किसी महिला के ऊपर, किसी पुरुष के ऊपर कोई प्रेत बाधा लगी हुई है, भूत बाधा, प्रेत बाधा, या कोई चुड़ैल लगी हुई है, कोई जिन्न लगा हुआ है, तो आपको क्या करना है, आपको काली सरसों अपने हाथों में ले लेनी है। काली सरसों आपको अपने हाथों में ले लेनी है और इस मंत्र को आपको 11 बार पढ़ना है। 11 बार पढ़ने के बाद में आपको काली सरसों पे फूंक मारनी है और जिस व्यक्ति के ऊपर प्रेत बाधा है उस व्यक्ति के ऊपर आपको फूंक मारनी है। जैसे ही आप मंत्र पढ़ करके उस व्यक्ति के ऊपर फूंक मारोगे, उस व्यक्ति के अंदर बैठी प्रेत बाधा तुरंत उसका शरीर छोड़ करके भाग जाएगी और दोबारा उसके शरीर पे अटैक नहीं करेगी। उसके बाद में आपको क्या करना है, जो आपने काली सरसों अभिमंत्रित करी है मंत्र से, वो सरसों आपको उस व्यक्ति को दे देना है जिसके ऊपर प्रेत बाधा है। उसके बाद में उनसे आपको ये बोलना है कि इसमें से थोड़ी सी सरसों आपको काले कपड़े में बांध करके और गले में आपको जैसे ताबीज़ पहन लेते हैं इस प्रकार से आपको पहन लेना है गले में। ठीक है, काले कपड़े में सरसों वो डाल लेंगे, उसके बाद उस सरसों उस कपड़े में गांठ मार के और वो गले में उसको धारण कर लेंगे और थोड़ी सी सरसों उसमें से उनको अपने घर में 11 दिन तक छिड़कनी है। अगर सरसों कम पड़ जाती है तो वो उस सरसों में और काली सरसों थोड़ी सी मिला लेंगे और 11 दिन तक अपने घर में छिड़कना है और उस ताबीज़ को उनको पहन करके रखना है सरसों वाला। ताबीज़ कितने दिन पहन करके रखना है, कम से कम सवा महीना पहन करके रखना है। और अगर वो हमेशा उसको पहन करके रखें तो और भी ज़्यादा अच्छा है। उनको जीवन में कभी भी नज़र, टोना, भूत प्रेत, डाइन डंकिनी, कोई भी ऊपरी बाधा परेशान कभी नहीं कर पाएगी अगर जब तक वो ताबीज़ उनके गले में रहेगा। और सवा महीने अगर आप उसको उसको पहन करके उतार देते हैं तो वो भूत बाधा तो उनको परेशान नहीं करेगी, लेकिन कोई अन्य भूत बाधा उनको परेशान कर सकती है। तो इस प्रकार से आप इस मंत्र का प्रयोग कर सकते हो। आप इस मंत्र को पढ़ करके प्रेत रोगी को, भूत रोगी को झाड़ा लगा सकते हो। इस मंत्र को पढ़ करके आप जल दे सकते हो। इस मंत्र को पढ़ करके आप लौंग को अभिमंत्रित करके व्यक्ति को खाने के लिए दे सकते हो, तो उससे भी प्रेत बाधा खत्म हो जाती है। इसके अलावा अगर आपके पास भभूति या राख है जो हवन वाली होती है, उसको आप अभिमंत्रित करके व्यक्ति को थोड़ा सा घर में छिड़कने के लिए दे सकते हो। अपने मस्तक पे, अपने दोनों बाजुओं पे, पैरों पे लगाने के लिए भस्म को दे सकते हो ताकि उनको कोई दिक्कत परेशानी ना हो। तो इस मंत्र का आप कई प्रकार से प्रयोग कर सकते हो, लेकिन इस मंत्र का प्रयोग सिर्फ और सिर्फ प्रेत बाधा के लिए ही किया जाएगा। जैसे कि भूत बाधा हो, प्रेत बाधा हो, चुड़ैल हो, कोई और दिक्कत परेशानी हो, इसी इन्हीं चीज़ों को लेकर के आप इस मंत्र का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, सिद्ध ज़रूर करना, उसके बाद आप इसको प्रयोग कर सकते हो।
तो चलता हूँ मित्रों, मिलूंगा आप सभी से अगली वीडियो में। जय माता रानी की।